कोई भी गाड़ी या बाइक लेने से पहले हम उसमें लगे इंजन की बात अपनी जुबान पर लेकर आते हैं और आज मैं आपको यहाँ दुनिया के कुछ सबसे बड़े इंजन्स के बारे में बताने वाला हूँ। वो चाहे फिर दुनिया के सबसे बड़े डीजल इंजन हो या फिर सबसे बड़े Motorcycle के इंजन हो, सब कुछ आपको यहाँ देखने को मिलेगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरा वीडियो देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। Wärtsilä Sulzer. दुनिया के सबसे बड़े मरीन इंजन का नाम Wärtsilä Sulzer है, जिसका खुद का वजन 2300 टन है। इसमें मोटर की लंबाई 87 फीट है। 14 सिलेंडर वाला ये इंजन 1,08,876 horsepower की शक्ति पैदा कर सकता है, जिसे दुनिया के सबसे बड़े सामान ढोने वाले शिप्स में लगाया जाता है। अपनी पूरी क्षमता पर चलते हुए ये इंजन एक घंटे में 13,000 लीटर डीजल खर्च कर सकता है। ये एक बार में 10,000 टन माल को अपने साथ ढो सकता है। 48 Cylinder Kawasaki. एक आदमी जिसका नाम साइमन वाइटलॉक है, उसने ये बनाने की सोची और इस सुपर बाइक को बनाने के लिए 16 Kawasaki Motorcycle को पूरा खोल दिया और उन सभी के इंजन को मिलाकर एक 48 सिलेंडर वाला बेहद शक्तिशाली इंजन तैयार किया, जिसका कुल वजन 1 टन से थोड़ा ज़्यादा है। ये आज भी टेक्निकल क्रिएटिविटी का एक मास्टरपीस है और ये बाइक आज भी उनके पास है, जिसे बेचने का उनका कोई इरादा नहीं है। 24V71 Detroit Big Mike engine. Mike Garza को कार के साथ खेलना बहुत पसंद है और उनका बचपन का सपना था कि कुछ धमाकेदार किया जाए, जिसके लिए उन्होंने एक बेहद शक्तिशाली मोटर बनाई जिसका नाम बिग माइक रखा। 12 सिलेंडर के दो इंजन को आपस में मिलाकर बनाई गई ये मोटर एक दानव है, जिसकी क्षमता 3420 horsepower की है। इसकी चलने की आवाज़ आप 1 मील दूर से भी सुन सकते हैं। Blitzen-Benz. गाड़ियों के इतिहास में ये दुनिया का सबसे बड़ा इंजन है। 1909-1910 में FIAT ने जर्मनी का रिकॉर्ड तोड़ना चाहा, जिसके लिए उन्होंने S76 model को तैयार किया। इस गाड़ी का एक ही मकसद था और वो ये कि Blitzen-Benz का रिकॉर्ड तोड़ा जाए। ये इंजन भी बेहद शक्तिशाली था, जिसकी क्षमता 300 horsepower की थी और इसने उस समय 186 माइल्स पर आवर की स्पीड को छुआ। GE9X। GE9X दुनिया का सबसे बड़ा jet इंजन है। इसकी क्षमता को जांचने के लिए स्पेशल दो बहुत बड़े बड़े कंक्रीट के ब्लॉक्स बनवाए गए, जिसके बीच में इसे फिट किया गया और जांचा गया। GE9X के घूमने वाले ब्लेड्स का डायामीटर 9.8 फीट का है। ये मोटर 45 टन का jet थ्रस्ट एक साथ बना सकती है और इसी के साथ GE9X को दुनिया के सबसे बड़े jet इंजन होने का टाइटल मिला हुआ है। बेशक ये बड़ा हो, लेकिन थ्रस्ट के मामले में ये थोड़ी मार खा जाता है। दुनिया के सबसे पावरफुल थ्रस्ट इंजन का रिकॉर्ड GE90 115B के पास है। इस इंजन को दुनिया की सबसे लंबी कॉमर्शियल दूरी की फ्लाइट जो हांगकांग से लंदन जाती है उसमें लगाया गया, जिसमें ये इंजन 22 घंटे लगातार चला। ऊटा में इस इंजन का जब पहला टेस्ट किया गया तो इससे निकलने वाली आग का तापमान 2500 डिग्री सेल्सियस था और उन लपटों की स्पीड 12,000 फीट पर सेकंड की थी। 2 मिनट के इस टेस्ट में इंजन के अंदर का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। और अब इस इंजन को नासा अपने यानों में इस्तेमाल करने लगा है। इस पूरे इंजन का भार 725 टन है। 24 Dolmar chainsaw motor bike. Bike एक और उसमें 24 इंजन। जी हाँ, आपने सही सुना। जर्मनी के एक ग्रुप ने ये बाइक बनाई और ये प्रूव कर दिया कि उनकी सोचने की क्षमता बहुत दूर तक की है। सारे 24 इंजन्स को दो अलग अलग लाइनों में लगाया गया और सच में ये बाइक बहुत ज़्यादा लंबी है। दिक्कत की बात बस यही है कि इस बाइक को शुरू करने के लिए 24 के 24 इंजनों को अलग अलग स्टार्ट करना पड़ता है। रोटेक रेडियल बाइक। 150 horsepower की क्षमता वाली ये बाइक एक चलती फिरती दानव है जिसे आम सड़कों पर चलने से बैन किया हुआ है। Peterbilt 379 Shockwave. American racer Shockley ने दुनिया का सबसे शक्तिशाली ट्रक बनाया। शॉकली अपनी सोच को बहुत आगे तक ले गए। $5 लाख खर्च करके उन्होंने दिल दहला देने वाला, नहीं नहीं, हवा को चीरने वाला ट्रक बनाया। इसमें उन्होंने एक नहीं बल्कि 3 jet इंजन्स लगाए। तीनों इंजन्स को एक साथ चलाने पर 9000 पाउंड का थ्रस्ट पैदा होता है। आसान भाषा में कहें कि इसकी क्षमता 36,000 horsepower की है। दोस्तों, आपको इनमें से सबसे बढ़िया कौन सा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और आपको भी ऐसा ही कोई शक्तिशाली इंजन पता हो तो उसके बारे में भी ज़रूर लिखें। ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए मिस्टीरियस दुनिया को अभी सब्सक्राइब करें। अगर आपको इस वीडियो का पार्ट 2 चाहिए हो तो कमेंट में पार्ट 2 लिखना न भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। यह वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।